Hello friends and welcome to this tutorial जिसमें हम मार्ग सॉफ्टवेयर में कर्सर टू रिपोर्ट ऑप्शन को इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे। कर्सर टू रिपोर्ट सीखने से पहले आपको एसक्यूएल क्वेरी ऑप्शन क्लियर होना चाहिए, जिसके लिए आप हमारा ट्यूटोरियल एसक्यूएल एग्जीक्यूटर देख सकते हैं। Cursor to report Marg software का एक एड ऑन फीचर है, जिसके थ्रू आप सेल्फ डिज़ाइन रिपोर्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि सपोज़ मुझे इस टाइप की रिपोर्ट चाहिए जिसमें मेरे सारे आइटम्स शो हों, जो उसके प्राइस हैं वो शो हों और उन प्राइसेस का ग्रैंड टोटल शो हो। तो आप ऐसी रिपोर्ट और ऐसे टाइप की कई सारी reports cursor to report option से जनरेट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे। तो एसक्यूएल क्वेरी जनरेट करने के बाद आप डेली रिपोर्ट्स पे जाएंगे और एंटर करेंगे एसक्यूएल क्वेरी एग्जीक्यूटर पर। एसक्यूएल क्वेरी ऑप्शन को ऑन करने के लिए आप ऑपरेटर पावर से सर्च करेंगे एसक्यूएल और इस ऑप्शन को येस सेट करेंगे। तो यहाँ से आप कोड सिलेक्ट करेंगे और ये है वो कमांड जो हमने एसक्यूएल क्वेरी में जनरेट किया है। फिर हम एग्जीक्यूट क्वेरी पर क्लिक करेंगे, फिर रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। तो यह है कर्सर टू रिपोर्ट की विंडो। यहाँ आप अपने रिपोर्ट का नाम डिफाइन करेंगे, सपोज प्रोडक्ट प्राइस लिस्ट। तो सबसे पहले है कॉलम नेम। यहाँ से आप सेट करेंगे कि आपको रिपोर्ट किस फॉर्मेट में चाहिए। जैसे इस शीट में फर्स्ट कॉलम है सीरियल नंबर का और फिर सेकंड कॉलम है आइटम्स का और फिर उस आइटम्स के कॉलम के रिस्पेक्टिव प्राइजेस थर्ड कॉलम में शो होते हैं। तो सबसे पहले हम सीरियल नंबर सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हमें पहले कॉलम में सीरियल नंबर चाहिए और कॉलम हेडिंग में हम वो नाम डिफाइन करेंगे जो हमें फर्स्ट कॉलम में चाहिए। जैसे मैं चाहती हूँ कि फर्स्ट कॉलम में सीरियल नंबर लिखा हो तो मैं यहाँ सीरियल नंबर डिफाइन करूँगी। अगर मैं कुछ दूसरा नाम चाहती हूँ जैसे इंडेक्स नंबर या कुछ, तो वो भी मैं अपने अकॉर्डिंग डिफाइन कर सकती हूँ। अब हम सिलेक्ट करते हैं कि हमें सेकंड कॉलम में क्या चाहिए। हमें सेकंड कॉलम में आइटम्स की लिस्ट चाहिए तो हम यहाँ से प्रोडक्ट सिलेक्ट करेंगे और अगर आप चाहें तो आप नाम भी चेंज कर सकते हैं। अभी के लिए हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं। फिर है रो नंबर, हम इसे वन रखेंगे। फिर है कॉलम अलाइनमेंट, मतलब आपको यह हेडिंग हेडिंग सेंटर में चाहिए, लेफ्ट में चाहिए या राइट में चाहिए। हम इसे सेंटर पर सेट करेंगे। डेटा टाइप में हम इसे कैरेक्टर ही सेट रहने देते हैं। फॉन्ट नेम से हम अपने टेक्स्ट का फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो हैंड टू हैंड अपने इस जनरेटेड रिपोर्ट की प्रीव्यू भी देख सकते हैं। तो यह है सीरियल नंबर का कॉलम और यह है प्रोडक्ट्स का कॉलम। अब हम अपना लास्ट कॉलम बनाते हैं प्राइस का। उसके लिए हम एमआरपी सिलेक्ट करेंगे और चाहें तो उसके हेडिंग का नाम भी चेंज कर सकते हैं। तो अब हम प्रीव्यू देखते हैं।
अब मैं चाहती हूँ कि इस कॉलम का, यानी प्राइस कॉलम का ग्रैंड टोटल शो हो, तो उसके लिए मैं इस चेक बॉक्स पर टिक करूँगी। तो अब हमारी रिपोर्ट रेडी है। अब हम इस रिपोर्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं एक्सेल में, पीडीएफ में या जीयूआई में, या फिर हम डायरेक्टली यहाँ से प्रिंट ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने सीखा cursor to report option के बारे में। Thanks for watching.